नवश्कार स्वागत है आपका राची क्लिप्स में आज हम आपको दिखाएंगे कि जहरकंड के मुख्यमंत्री हेमन सुरिंग के काफिला का कैशा होता है दिर्शे कि राची के सडकों पर किस परकार हेमन सुरिंग का काफिला गुजरता है तो चलिए वीडियो शुरू करते ह मुख्यमंत्री के निकलने से 15 मिनट पहले ही सभी ट्रैपिक पलिस को सूचना देकर एक्टिव कर दिया जाता है ताकि किसी भी चौक में जाम की स्थिती नहीं हो जिससे कि मुख्यमंत्री का काफिला को कहीं रुकना नहीं पड़े आपको बता दे कि जार्खन की मुख्यमंत्री ब्यम डबलू कार में चलते हैं जिसे 2020 में 69 लाक रुपए देकर खरीदा गया था यद्रिशे राची के राजभवन वाले रास्ते की है मुख्यमंत्री हेमन सोरिन के पास वर्तमान में जेट प्लस सुरक्षा का घेरा है मुख्यमंत्री के काफिले के सामने एडवांस पाइलेट कार चलती है जिसमें एक दरोगा या इंस्पेक्टर रेंग का अधिकारी और चार कमांडो रहते हैं पाइलेट कार के पीछे स्कॉर्ट वन होता है जिसमें एक दरोगा या इंस्पेक्टर वह चार कमांडो होते हैं इसके पीछे वियाईपी कार होती है जिसमें डियस्पी की गारी होती है इसके पीछे दो स्कॉर्ट वाहन होते हैं बीच में मुख्यमंतरी की गाड़ी होती है इसके अलावा एक स्पेर कार और एक एमबुलेंस भी काफिले में होता है प्रज़ प्रड़ टारी गए आ है इवन हम सभी प्रड़ा दिकारी गए सभी है आै अटकाईगे अते हो सेग देनी